HCS 2024 प्री के लिए हमने अभी रिसेंटली आपका 75 hard challenge जो शुरू किया था, उसमें अब हम डेली क्वेश्चन पेपर प्रैक्टिस जो है वो शुरू कर रहे हैं। और इसमें सबसे अच्छी बात क्या है कि ये प्रैक्टिस आप जैसे पेपर में होता है, आपके पास 4 ऑप्शंस होते हैं, ऑनलाइन अटेम्प्ट कर सकते हैं और उनके आपको मार्क्स भी साथ साथ पता चल जाएंगे। अब इसी में ही सारा का सारा कैसे आपको करना है, किस तरीके से करना है, ये रहेगा। नमस्कार दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग, सबने राम राम। मेरा नाम है doctor Amit and I welcome you all to Doctor Amit Academy. और अब इसमें आ, सबसे पहले आ, अगर आप HCS 2024 की तैयारी कर रहे हैं तो 75 हार्ड के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। ये हमारा इनिशिएटिव सैटरडे संडे को 6-6 घंटे की क्लास होती है और उसमें मंडे टू फ्राइडे आपके 5-5 दिन टेस्ट रहेंगे। बाकी detailed video आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद अब ये टेस्ट आपको कैसे अटेम्प्ट करने हैं उसके बारे में मैं बताऊंगा। सबसे पहले आपको एप्लीकेशन जो है वो डाउनलोड करनी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, एप्पल वालों के लिए सेपरेट है, उसकी डिटेल भी डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से देख के आराम से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे, ये मोड थोड़ा सा चेंज हो गया बट एप्लीकेशन आपको सीधी दिखेगी। तो यहाँ पे जो डिस्प्ले है वो चलता रहता है। बाकी आपको यहाँ पे 8 टैब्स दिखेंगे, paid course, subject wise course, free revision course, current affair, test series, previous year paper, mentorship, और लास्ट आपको मिलेगा 75 हार्ड डेली क्वेश्चन। तो इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक नया आपका टैब ओपन होगा जो कि 75 हार्ड के नाम से ही आपका रहेगा। अब ये थोड़ा सा बफर हो रहा है तो we will wait for some time. तो जैसे ही uh, आपने ओपन किया तो इसमें आपके जितने भी टेस्ट हैं वो सारे के सारे इसी के अंदर आपके अपडेट होते रहेंगे। अब इसमें हमने ट्राई किया है कि सारा का सारा जैसे डे 1, डे 2, डे 3 इस हिसाब से आपको टेस्ट प्रोवाइड कराए जाएं। जैसे ये ओपन हो गया है तो अब यहाँ पे आपको दिख रहा है 75 hard challenge HCS 2024। अगेन वही टैब आई है बट अगेन अब आप जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा टाइम ले रहा है बट मोबाइल एप्लीकेशन पे उतना समय नहीं लेगा। अब इसमें थोड़ा सा तब तक मैं ब्रीफ में बता देता हूँ। ये जो टेस्ट है यहाँ पे आपके डेली 10 क्वेश्चंस रहेंगे जैसे मैंने आपको पहले बताया था, और 10 क्वेश्चंस क्वेश्चन नंबर 1 टू 10 आपको मिलेंगे। अब जैसे ही टेस्ट ओपन होता जाएगा तो अब मान लीजिए ये टेस्ट ओपन होगा डे 1, डे 2, डे 3। अब आज आपको मिलेगा डे 2 का टेस्ट, कल होगा डे 3 का टेस्ट। टेस्ट को अपलोड करने का टाइम है 8 PM, 8 बजे के बाद आप उसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। 8 बजे मैं टेस्ट को उसमें डाल दूंगा। बट पॉइंट यह है कि उसके बाद अगर आप कितने बार अटेम्प्ट कर सकते हैं तो उसमें हमने इसको आ, कोई लिमिट नहीं रखी है, अनलिमिटेड नंबर ऑफ टाइम, आप जितने भी बार चाहें उतने बार टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हैं। ठीक है, so we have to just wait. ये जैसे अभी खुल गया है, सो I am waiting.
तो इस तरीके से we are trying to provide you all the test और ये HCS की प्रिपरेशन में आपके लिए uh, काफी बेनिफिशियल uh, साबित होंगे। अभी तक uh, जैसे पीडीएफ मैंने ग्रुप में प्रोवाइड कराई थी, टेलीग्राम का एक सेपरेट ग्रुप है जिसमें 1000 से ज्यादा स्टूडेंट ऑलरेडी जो है वो ज्वाइन कर चुके हैं। अब यहाँ पे हमें सीधा दिख गया है, जैसे 75 हार्ड टेस्ट 2, आपको ऑप्शन मिलेगा अटेम्प्ट का। तो जैसे ही आप अटेम्प्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके पास ऑप्शन आएगा कि भाई I have read the condition. यहाँ पे अपलोड होने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है, I am just telling you कि भाई आप जैसे ही कि I have read उस पर आप टिक करेंगे और उसके बाद आपका टेस्ट जो है वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। मे बी क्योंकि ये टैब है हमारा तो इसमें हो सकता है कि ना ओपन हो रहा हो, बट आपको मैं प्रोसेस समझा देता हूँ। अब जैसे ही आपने I have read the terms पे क्लिक किया तो आपका टेस्ट ओपन हो गया, आपको पीडीएफ दिखेगी, यहाँ पे पीडीएफ दिखेगी, यहाँ पे आपको क्वेश्चन पे मार्क करने का दिखेगा। सबसे पहले दिखेगा क्वेश्चन नंबर 1, आप सेलेक्ट कर सकते हैं ए बी सी डी। आपको क्वेश्चन नंबर 1 वहां से पढ़ना है, 2 पढ़ना है, 3 पढ़ना है, पीडीएफ में दिखेगा। अब मान लो 4 तक आपको दिख रहे हैं, फिर आप फिफ्थ पे स्क्रॉल कर सकते हैं पीडीएफ को, पीडीएफ इजीली स्क्रॉल होती रहेगी और यहाँ पे क्वेश्चन आपके चेंज होते रहेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे आ गया I have read the condition, तो जैसे ही हमने इस पे क्लिक किया तो अटेम्प्ट द टेस्ट, ये आपका अटेम्प्ट द टेस्ट आ गया इस तरीके से। अब ये आ गया टेस्ट और ये यहाँ पे आ गया ऑप्शन। फॉर एग्जाम्पल हाँ भाई मैंने क्वेश्चन पढ़ा Ujjain was the capital of, इस तरीके से आपको दिखेंगे। मान लीजिए मैंने इसका आंसर कर दिया है बी, ठीक है। फिर मैं जाऊंगा सेव एंड नेक्स्ट, फिर आप क्वेश्चन 2 का अटेम्प्ट करेंगे सेव एंड नेक्स्ट। तो इस तरीके से आप चलते रहेंगे, आप पहुंचेंगे लास्ट में। तब जब आपका लास्ट हो गया है तो यहाँ पे ऐप पे आपको 3 बटन दिखेंगे, 3 बिंदु दिखेंगे, जैसे यहाँ पे दिख रहा है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपको ये सारे दिख जाएंगे कि आपने कौन कौन से आंसर किए हैं, कैसे कैसे किए हैं। और अगर आपको रिव्यू करना है वापस जाके रिव्यू कर सकते हैं, जैसे no nine not answer, 1 answer. अब जैसे ही अब यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा सबमिट टेस्ट, फिर आप टेस्ट को सबमिट कर देंगे। टेस्ट को सबमिट करने के बाद आपके पास ऑप्शन आता है रिजल्ट का, ठीक है, कि कितने सही हुए कितने गलत हुए, और वो रिजल्ट जो है वो आपको दिख जाएगा, ठीक है। अब उसकी जो पीडीएफ है, जो सॉल्यूशन है और वो है, वो हम आराम से डिस्कस कर लेंगे, आ, वो भी मैं आपको बता दूंगा। अभी के हिसाब से आप टेस्ट को अटेम्प्ट करें, अगर आपको लगता है कि कोई क्वेश्चन डाउटफुल है तो उसको एक बार सर्च कर लें। हमने अपनी तरफ से देख के इसको बनाया है तो आराम से ये दिख जाएगा। आई होप अभी आ, समझ में आ गया होगा। अगर कोई और चीज आपको नहीं समझ में आई है तो आप कमेंट कर सकते हैं। एंड आई बिलीव कि ये डेली क्वेश्चन प्रैक्टिस जो हमारा चलेगा ये आपके प्रिपरेशन में बहुत हेल्प करेगा। इसके अलावा भी वी आर ट्राइंग कि यूपीएससी के प्रीवियस ईयर पेपर, HCS के प्रीवियस ईयर पेपर आपको इसी तरीके से फ्री में आ, सारे स्टूडेंट्स के लिए मिल जाएं, आप उसको अटेम्प्ट कर सकें, एप्लीकेशन पे अटेम्प्ट कर सकें, जितनी भी बार चाहें अटेम्प्ट कर सकें। So that is our goal कि जितना भी Affordable और फ्री एजुकेशन स्टूडेंट्स को प्रोवाइड कराया जाए, that what we want. So that's it in this video. See you in the next one. Till then, stay fit, stay healthy. Goodbye. Jai Hind.